चलो। ये क्वेश्चन देखो बच्चों, ये वाला जो क्वेश्चन है अक्सर ये डाउट में बच्चे लेके आते हैं। आखिर इस क्वेश्चन में क्या आ, बात है कि बच्चों को जनरली डाउट आता है, लगभग अच्छे अच्छे बच्चों को इसमें डाउट आता है। तो कहता है कि एक metallic rod है जिसका मास पर यूनिट लेंथ दिया हुआ है। इस क्वेश्चन को ढंग से समझना, बहुत सारे कॉन्सेप्ट इसमें छुपे हुए हैं। मास पर यूनिट लेंथ दिया हुआ है और वो पॉइंट फाइव, थोड़ा इसको मैं डिटेल में समझाऊंगा जिसे सभी बच्चों को समझ में आ जाए। तो mass per unit length rod का दिया हुआ है, metallic rod है, हॉरिजॉन्टल inclined plane inclination दिया हुआ है, इंक्लिनेशन 30 डिग्री, ये allow to slide by a current flowing through the magnetic field 0.25 tesla है और acting on it vertically upward, vertically ऊपर लग रहा है, acting on the vertically upward current flowing the rod to keep stationary equilibrium. ठीक है, स्टेशनरी और इक्विलिब्रियम में रहने के लिए हमें कितना करंट फ्लो कराना पड़ेगा। अब ये जो डेटा है इसका तो हम बाद में यूज करेंगे, पहले इस क्वेश्चन को समझो। ये एक inclined plane है, समझना। अगर ये inclined plane, हाँ ये समझना, अगर ये inclined plane है और ये स्मूथ है और अगर मैं इस पे एक रॉड रखूंगा, ऑब्वियसली ये रॉड नीचे स्लाइड कर जाएगा, क्योंकि इस रॉड पे एम जी साइन थीटा नीचे लगेगा। I hope आप सबको पता होगा कि अगर inclined plane है, इसे एक पार्टिकल रिलीज करोगे, ठीक है, यहाँ से एक पार्टिकल रिलीज करोगे तो नॉर्मल ऊपर लगेगा और एम जी कॉस थीटा इधर लगेगा, इतना तो सबको आता होगा, और एम जी साइन थीटा इधर लगेगा। तो अगर मैं ऐसे रखता हूँ स्मूथ सरफेस पे तो ये जो रॉड है वो एम जी साइन थीटा से स्लाइड हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है? जैसे ये इन, ये एक inclined plane है और इस inclined plane पे अगर ये मैं, मैं पेन यहाँ से रखता हूँ तो ये एम जी साइन थीटा से नीचे आ जाएगा ये स्मूथ सरफेस पे। बट हमें कुछ ऐसा टेक्निक करना है, कुछ ऐसा जुगाड़ करना है जिससे ये जो पेन है वो उस पर रेस्ट में रहे, नीचे नहीं आए, रेस्ट में रहे। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तो रेस्ट में रहे तो रेस्ट का कंडीशन सिंपल सी बात है, लॉजिक दिमाग में ये आ रहा है कि अगर मुझे इसको रेस्ट में रखना है तो इस एम जी साइन थीटा के बराबर इधर मैं फोर्स लगा दूं कोई अपने मन से, मान लो क्वेश्चन में समझा रहा हूं, तो अपने मन से अगर इधर मैं फोर्स लगा दूं तो ये पूरा स्टेशनरी आ जाएगा या कांस्टेंट वेलोसिटी से फॉल करेगा, या तो रेस्ट में रहेगा या तो बात कांस्टेंट बात बराबर है, कुल मिला के फोर्स जीरो हो जाएगा। स्टेशनरी मतलब फोर्स जीरो, इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये हमारे पास रॉड है, ये इंक्लाइंड प्लेन पे अगर रॉड है, तो ऑब्वियसली इधर जो फोर्स लग रहा है अलोंग द प्लेन जो फोर्स लग रहा है वो तो एम जी साइन थीटा तो लगेगा ही लगेगा, एम जी साइन थीटा, ये मास ऑफ द रॉड और ये, ये इंक्लिनेशन, ये जो इंक्लिनेशन है वो थीटा डिग्री है, तो ये वाली चीज़ यहाँ पे काम करेगी। तो ये जो थीटा डिग्री है तो ये एम जी साइन थीटा। अब यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो वर्टिकली अपवर्ड है, ऊपर की डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है, समझना। तो रॉड के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड है। अब, अब देखो, जब करंट कैरिंग कंडक्टर, इधर थोड़ा सा समझ लो, अगर एक, हाँ, अगर एक करंट, एक कंडक्टर है जिसमें करंट आई फ्लो हो रही है और वो मैग्नेटिक फील्ड के साथ थीटा डिग्री पर रखा हुआ मैग्नेटिक फील्ड बी, तो इस पे एक फोर्स लगता है, उसको मैं बोलता हूँ B sine theta. Force in magnitude कितना लगता है, B sine theta, where B क्या है, वह मैग्नेटिक फील्ड जिसमें कंडक्टर रखा हुआ है, I current flow in the conductor है, और लेंथ वह लेंथ है जहाँ से करंट इंटर कर रही है और जहाँ से करंट बाहर आ रही है, और ये इसके शेप पे डिपेंड नहीं करता, चाहे किसी भी शेप का हो। तो ये अब ये वाली जो है थीटा क्या है, इन दोनों वेक्टर के बीच का एंगल है। तो जब इसको मैं वेक्टर में लिखूंगा, इस इक्वेशन को मैं वेक्टर में लिखूंगा, तो ये जो फोर्स वेक्टर आएगा करंट आई को एल क्रॉस बी के इक्वल होता है, वेक्टर फॉर्म में ये एल क्रॉस बी होता है, ये वाली चीज। तो अगर ये बच्चों एल क्रॉस बी होता है तो इसका मतलब ये हुआ कि अब करंट किधर से किधर फ्लो कराए, समझने की कोशिश करना, थोड़ा सा बी कंसंट्रेट, यहाँ पे फोकस करना कि यहाँ से अगर ये रॉड स्लाइड हो, ऐसे इंक्लाइंड प्लेन पे स्लाइड हो रहा है, तो करंट या तो इधर से बोर्ड के अंदर से बाहर आएगी या तो बोर्ड के इधर बाहर से अंदर जाएगी, ठीक है। तो उस हिसाब से फोर्स की डायरेक्शन बदल जाएगी। मैग्नेटिक फोर्स, जो ये वाला जो फोर्स है वो कहाँ से आएगा यार, मैग्नेटिक फोर्स ही तो है। तो ये मैग्नेटिक फोर्स कहाँ किधर लगेगा, वही इसको इक्विलिब्रियम में स्टेशनरी रखेगा, क्योंकि बाकी नॉर्मल इसको इधर लग रहा है जो कि हमें ज़रूरत नहीं है, एम जी और एम जी कॉस थीटा इधर लग रहा है जो कि हमें नीड नहीं है यहाँ पे, क्योंकि no motion in vertical direction में कोई मोशन नहीं हो रहा है। चलो तो उसकी बात नहीं करेंगे, पहले मैग्नेटिक फोर्स किधर लग रहा है उसको डिक्लेयर कर लेते हैं, उसको किधर लग रहा है उसको हम कैलकुलेट कर लेते हैं। मान लो अगर अंदर से बाहर रॉड ऐसे है, इमेजिन करो रॉड ऐसे है, तो अगर करंट इधर से इधर आ रही है तो एल क्रॉस बी लगाओगे, जिधर से करंट जाती है उधर से एल, एल और बी ऊपर है तो एल क्रॉस बी, तो जो मैग्नेटिक फोर्स है वो इधर आ जाएगा, हॉरिजेंटल में आ जाएगा। और एक बात याद रखना इस वाले में वेरी इंपॉर्टेंट, इस वाले में जो एल है वो परपेंडिकुलर होगा एफ के, ऑलवेज, और बी भी परपेंडिकुलर होगा एफ के ऑलवेज, बराबर है। ये तो ऑलवेज होंगे भाई, ऑलवेज डॉट प्रोडक्ट इनका हमेशा जीरो होगा क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट है। और एल और बी आपस में परपेंडिकुलर हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, वो थीटा डिसाइड करेगा। अभी यहाँ पर अगर लेंथ ऐसे है, कंडक्टर ऐसे और मैग्नेटिक फील्ड वर्टिकली ऊपर है, तो ऑब्वियसली इसके साथ एल के साथ 90 डिग्री है यहाँ पर, तो यहाँ पर एल और बी भी आपस में परपेंडिकुलर हैं, मतलब यहाँ तीनों परपेंडिकुलर है, एल परपेंडिकुलर, बी परपेंडिकुलर और, अ, अ, और एफ परपेंडिकुलर होना चाहिए ये। अब यहाँ पे दिक्कत क्या होता है, अब देखो अगर इधर से अंदर से करंट आ रही है, विजुअलाइज करना, सोचना, मैग्नेटिक फील्ड ऊपर है, लेंथ उससे 90 डिग्री पर है, तो एल क्रॉस बी, तो फोर्स हॉरिजेंटल आएगा, नो कि इंक्लाइंड प्लेन पे आएगा इधर, ऐसे नहीं आएगा यार, हॉरिजेंटल आएगा ऐसे, तभी तो, तभी तो एल और बी, बी वर्टिकल है और मैग्नेटिक फोर्स ऐसे आएगा। तो अगर ऐसे आएगा मैग्नेटिक फोर्स तो इक्विलिब्रियम मेंटेन ही नहीं होगा, क्योंकि ये जो हॉरिजेंटल फोर्स है उसका एक component along the inclined plane कर दूंगा और ऐसे कर दूंगा, जो कि इक्विलिब्रियम पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि करंट की डायरेक्शन चेंज कर दो, करंट बो-, बोर्ड के, समझ रहे हो, बोर्ड के प्लेन से बाहर से अंदर की डायरेक्शन में भेजो, ऐसे भेजो। तो अगर करंट ऐसे भेजोगे, समझ रहे हो ना, ऐसे भेजोगे, इधर से भेजोगे, तो अब मैग्नेटिक फोर्स जो आ जाएगा एल और बी ऊपर, तो एल क्रॉस बी, तो अब हॉरिजेंटल आएगा, हॉरिजेंटल इधर आ गया समझ में। तो मैग्नेटिक फोर्स यहाँ पर जो करंट फ्लो होगी, उस करंट की जो डायरेक्शन होगी वो इधर से इधर होगी, ऐसे कुछ इधर से इधर जाएगी, जिससे इस पे लगने वाला जो फोर्स है यहाँ पर इधर से इधर करंट की डायरेक्शन जाएगी, जिसपे इसमें लगने वाला जो फोर्स है वो ऐसे नहीं आएगा यार, ये गलत है, along the plane, inclined plane के अलॉन्ग नहीं आएगा, जो कि रॉन्ग है। आ रहा समझ में? यहां पर जो मैग्नेटिक फोर्स आएगा वो जो फोर्स हो हॉरिजेंटल आएगा, ऐसे ऐसे आएगा हॉरिजेंटल, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड वर्टिकल है और एम जी साइन थीटा ऐसे है। ये चीज बहुत सारे बच्चों को इस लाइन में दिखता है, जो कि गलत है, ठीक है। तो चलो अब इसको टू डी व्यू बना के, अ, सॉल्व कर लेते हैं। पहले मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू नि-, निकाल लो। मैग्नेटिक फोर्स की जो वैल्यू है वो होती है BL sine theta, magnitude magnetic field B current I flow करा दिए जो कि हमें निकालना है, और लेंथ ऑफ द कंडक्टर और साइन थीटा क्या है, एल और बी के बीच का 90 एंगल है, एल मतलब एल और बी आपस में, समझ रहे हो ना, एल ऊपर है, लेंथ के परपेंडिकुलर है, तो थीटा 90 हो गया, तो साइन 90 हो गया, तो अगर साइन 90 हो गया तो उस पर फोर्स लग गया बिल, जो कि मैक्सिमम फोर्स लग रहा है, ये मैग्नेटिक फोर्स, ठीक है। अब इसका अगर मैं टू डी व्यू बनाऊं टू डी व्यू बनाऊं तो चलो ऑब्वियसली अगर मैं इसका टू डी व्यू बनाता हूँ, ये ये इंक्लाइंड प्लेन है, थीटा है, तो इस कंडक्टर को मैं टू डी व्यू यहाँ से अगर देखता हूँ तो इस पर जो फोर्स लगेंगे, मैग्नेटिक फोर्स इधर आ जाएगा जो कि हम लोग निकाल चुके हैं, हॉरिजेंटल आएगा जो कि थीटा है तो ये भी थीटा डिग्री पर आएगा, नॉर्मल फोर्स ऊपर आएगा जो कि हमें ज़रूरत है नहीं नॉर्मल में मोशन, और एक फोर्स लगेगा एम जी, यही तीन फोर्स इसको मिलके इक्विलिब्रियम रखेंगे, इसके अलावा कोई फोर्स ही नहीं है। अगर मैग्नेटिक फील्ड हटा देता हूँ तो मैग्नेटिक फोर्स खत्म हो जाएगा। तो अब ये तीनों मिलके अगर इसको इक्विलिब्रियम में रखे हैं तो इसका इक्विलिब्रियम देख लेते हैं। तो एम जी का कंपोनेंट अगर मैं करता हूँ तो एम जी, ये थीटा है तो ये भी थीटा है, तो एम जी का एक कंपोनेंट आ जाएगा एम जी साइन थीटा, और एम जी क्या कर रहा हूँ यार, ये तो बहुत बड़ा ब्लंडर। तो एम जी एम जी इधर आ जाएगा एम जी कॉस थीटा, और इंक्लाइंड प्लेन के एलोंग आ जाएगा एम जी साइन थीटा जो इसको नीचे लाएगा, ठीक है। और मैग्नेटिक फोर्स का अगर मैं कंपोनेंट करता हूं तो मैग्नेटिक फोर्स का एक कंपोनेंट कॉस वाला एफ कॉस थीटा उधर आ जाएगा और एक इधर आ जाएगा जो कि होगा एफ साइन थीटा। तो वर्टिकल में मोशन नहीं हो रहा है तो मैं वर्टिकल में अगर नॉर्मल नॉर्मल जो होगा वो एम जी कॉस थीटा और plus magnetic force F sine theta के इक्वल होगा। अगर मैं इस इक्वेशन को सॉल्व कर लूँगा तो मुझे नॉर्मल मिल जाएगा, नॉर्मल की कैलकुलेशन हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ से भी अगर हम हमें पहले से नॉर्मल पता है तो फोर्स की वैल्यू और रख दूंगा तो यहाँ से भी करंट की कैलकुलेशन हो जाएगी। हमारा टारगेट है करंट कैलकुलेट करना, क्योंकि नॉर्मल अननोन है और जो एफ आएगा, एफ आएगा बिल, उसमें करंट भी अननोन है, तो इस इक्वेशन का मैं यूज नहीं करूंगा करंट कैलकुलेट करने के लिए। चलो दूसरा इक्वेशन देख लेते हैं इक्विलिब्रियम के लिए। तो अगर मैं दूसरा इक्वेशन अगर इक्विलिब्रियम के लिए देखूं, ये वाला F cos theta, F cos theta M G sine theta को बैलेंस करेगा, तभी तो स्टेशनरी या कांस्टेंट वेलोसिटी से फॉल करेगा। तो F cos theta must be equal to M G sine theta, ये वाली चीज। तो एफ की जो वैल्यू पहले ही हम निकाल चुके हैं, magnetic force BL cos theta must be equal to M G sine theta. इसका मतलब ये हुआ करंट की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी M G upon M G M G upon B L और टेन थीटा, ये वाली चीज। This is the magnitude of the current. अगर इतना करंट फ्लो करा दोगे और उसकी डायरेक्शन अगर देखोगे तो बोर्ड के प्लेन में अगर देखोगे तो बोर्ड के बाहर से अंदर होगा ऐसे, ठीक है। तब जाके अगर ये वर्टिकली ऊपर है तो एल क्रॉस बी फोर्स इधर हॉरिजॉन्टल आएगा, ठीक है, अंदर से बाहर नहीं हो सकता, गलत हो जाएगा। तो ये फोर्स है। अब सारी वैल्यू जो है वो डेटा रख दो और यहाँ से करंट की कैलकुलेशन हो जाएगी। मास पर यूनिट लेंथ आपको पहले से दिया हुआ था, देखो कितना दिया हुआ है, यहाँ से हम लोग सॉल्व करते करते बहुत दूर चले आए। 0.5 थीटा 30 डिग्री और मैग्नेटिक फील्ड 0.25 टेस्ला, तो 0.25। अब यहाँ से हम mass per unit length 0.5 mass per unit length और जी की वैल्यू 9.8 और ये 2.5 और tan thirty one by root three, तो ये सारी चीज़ है। अब इसको सॉल्व करोगे तो देखो ये कितना आता है, इसको कैलकुलेट कर लेना आप लोग। हाँ तो ये आ जाएगा, इसको कैलकुलेट करना 11.32 एम्पीयर, this is the magnitude of the current, ये सॉल्व कर लेना। और फाइनली इससे हमारा डी ऑप्शन मैच कर रहा है, देखो तो 11.32 और डी ऑप्शन इसका मैच कर रहा है। कि आई होप ये बेहतर तरीके से क्लियर हो गया, बहुत ज़्यादा इसमें मैंने आपको अच्छे से समझाने की कोशिश किया हूँ। कहता है करंट सेंसिटिविटी, अब इसको सॉल्व करो, वीडियो पॉज करो।